Hello everyone, this is Rahul और आप सभी का स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel Officer's Choice Academy पे। तो जितने भी बिहार दरोगा के कैंडिडेट्स हैं उन सभी के लिए ये वीडियो है और बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट्स हैं जो कि इस एग्ज़ाम के लिए ऑलरेडी प्रिपरेशन स्टार्ट कर दिए और काफ़ी सीरियस कैंडिडेट्स हैं इसमें, ऐसा आ, कोई डाउट नहीं है। और बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट्स भी हैं जो कि नोटिफिकेशन का वेट कर रहे हैं कि नोटिफिकेशन आए तो हम एग्ज़ाम की तैयारी करेंगे, राइट। तो आपको एक बात बता दूं कि देखिए, आप ऑलरेडी जो हज़ारों लाखों कैंडिडेट से पीछे चल रहे हैं, क्योंकि ये टाइम है, अब जो टाइम जो चल रहा है ना वो ट्रेडिशनल एजुकेशन से शिफ्ट होकर डिजिटल एजुकेशन पे आ चुका है। यानी आप घर बैठे सारे चीज़, सारे इन्फॉर्मेशन को एक्सेस कर सकते हैं ईजिली, ठीक है। सो जो भी इन्फॉर्मेशन आपको पहले ही मिल जाती है कि नोटिफिकेशन कब आने वाला है, वैकेंसीज आने वाली है नहीं, ठीक है। आरटीआई का आरटीआई का यूज़ करके सब सभी कैंडिडेट्स तक ये चल जाता है ना, क्योंकि डिजिटल का टाइम है, हर जगह सोशल मीडिया का भी टाइम है जो कि काफ़ी वायरल हो जाता है हर चीज़। तो आप अगर ये सोच रहे हैं कि आप प्रिपरेशन अब करेंगे तो आप ऑलरेडी जो है या मतलब नोटिफिकेशन आने के टाइम करेंगे तो आपका काफ़ी जो है पीछे चल रहा है। इसलिए मैं देखिए इस वीडियो में आपको सारे चीज़ लेके आया हूँ। देखिए इसमें सारा चीज़ है, ये सारा चीज़ जो है कितना क्वेश्चन आता है, दूसरा चीज़ ये क्वेश्चन जो है कहाँ से पूछा जा रहा है, ठीक है, क्योंकि काफ़ी डिबेट जो है, और उसके बाद थोड़ा कट ऑफ को भी देखेंगे पिछले बार, ठीक है। तो इसमें हम ऐसा चीज़ देखेंगे कि जो काफ़ी डिबेट चल रहा है, क्या चीज़ एनसीईआरटी को लेकर, कि कैंडिडेट्स को एनसीईआरटी पढ़ना चाहिए कि नहीं, क्योंकि देखिए अभी बीपीएससी ने एग्जाम कराया टीचर्स का, उसमें जो क्वेश्चन आया थे वो थोड़ा एनसीईआरटी से ही थे, ठीक है, लेकिन थोड़ा टफ लेवल के थे। टफ लेवल मतलब कहा है कि इलेवन ट्वेल्थ का भी क्वेश्चन पूछा गया था, तो इसलिए सबको ऐसा लग रहा है कि इसमें भी जो है आपको एनसीईआरटी से क्वेश्चन आ सकता है। लेकिन भाई एक बात बता दूं, वो है बीपीएससी, आप हैं बीपीएसएससी, राइट। तो दोनों में काफ़ी डिफरेंस हो जाता है। आप है बिहार एसआई के लिए, वो है बीपीएससी करा रहा है, तो काफ़ी हाई लेवल का पोस्ट है, ठीक है। तो काफ़ी दोनों में डिफरेंस है, और जब डिफरेंस है तो आपको ये बता दूं कि आपको एनसीईआरटी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैं जो आपको दिखाऊंगा सारे जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं ना, वो आपको ऑलरेडी जो मेरे बताए द्वारा जो बुक्स है, जो कि जनरल बुक्स है, जो कि बिहार एसआई के आपके पास आपके घर में भी होगा, वो सारे कैंडिडेट्स के पास होता है, लगभग ऑलमोस्ट जो है सभी कैंडिडेट्स के पास वो बुक होते हैं। तो मैं इस वीडियो में आपको, ठीक है, जो भी मेरे पास एक्सपीरियंस है, मैंने भी जो काफ़ी स्ट्रगल करने के बाद जो एक जो जॉब लिया, ड्रीम जॉब, जो गवर्नमेंट जॉब लिया, ठीक है। तो मैं चाहता हूँ कि as a as a mentor, as a brother और एज अ फ्रेंड, आप जो भी समझे, ठीक है, मैं आपको इस प्लेटफॉर्म के द्वारा गाइड करूं, ठीक है, जो भी मेरे पास एक्सपीरियंस है उसको शेयर करूं, ताकि आप भी जो है, आपके भी जो जो भी ड्रीम जॉब है, ठीक है, आप उसको अचीव कर पाओ, राइट। यानी इसीलिए मैं इस इस चैनल के द्वारा, ठीक है, जो भी Strategy हो, एग्जाम ओरिएंटेड कंटेंट हो और बेहतरीन जो है मॉक टेस्ट से रिलेटेड या कोई भी प्रॉब्लम सॉल्विंग, यानी कोई भी प्रॉब्लम अगर डाउट हो या कोई भी डाउट हो तो उससे रिलेटेड मैं आपकी सहायता कर पाऊँ, राइट। सो आप इस वीडियो को एंड तक देखिए और इसमें सारे चीज़ जो है मैंने आपके लिए रखा है, ठीक है, ए ए टू जेड जो भी अगर आपको बिहार दरोगा से रिलेटेड अगर आप स्टार्ट करने जा रहे हैं, आप देखिए इस वीडियो को एंड तक देखिए, सारे डाउट से लेके, ठीक है, यानी मैंने Strategy प्लस जो भी क्वेश्चंस जो हैं, कहाँ से कितने क्वेश्चंस बन रहे हैं, कितने पूछे जाते हैं, कितना आपको जो है स्कोर करने की ज़रूरत है, कितना मेहनत करने की ज़रूरत है इस एग्ज़ाम के लिए, और क्या कंपटीशन है अभी, ठीक है, अभी के टाइम अगर आज के टाइम अगर नोटिफिकेशन रिलीज हो जाए तो क्या कंपटीशन रह रहा है इस एग्ज़ाम के लिए, सारे चीज़ जो है इसमें है, ठीक है। तो इस वीडियो को आप एंड तक देखिए ताकि आपको जो हेल्प हो इन फ्यूचर अगर नोटिफिकेशन आता है इस एग्ज़ाम में और आप इजीली जो है इस एग्ज़ाम को क्लियर कर पाए, ठीक है। देखिए मैंने टोटल अगर बात करें इस वीडियो में टोटल पाँच जो है टोटल इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को रखा है, जिसमें जो कोई हर एक पॉइंट्स में आपको ये बताएगा कि किस तरह जो है आप, आपको इस आपके जो Strategy है उसको बेहतरीन किया जा सकता है। सबसे पहला मैंने रखा है previous year question paper plus syllabus. अब आपको बताया कि सिलेबस सिलेबस भी याद करने की चीज़ है, ठीक है। और ये मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि देखिए मैं मैंने भी जो मैं भी स्टार्ट करता एग्ज़ाम जब स्टार्ट किया था तो मेरे को भी मैं सिलेबस नहीं देखता था एक्चुअली, मुझे पता है कि जो जनरल नॉलेज ये सब ही आना है तो मैं एक ही चीज़ बुक को फॉलो करता था, ठीक है। बट जैसे जैसे एक्सपीरियंस हुआ, जैसे जैसे मैं आगे बढ़ता गया तो मुझे पता चला कि सिलेबस जो है आपको पहले अच्छे से समझ समझने की ज़रूरत है, इसलिए कि सिलेबस अगर आप पढ़ते हैं तो इससे आपको एक आइडिया हो जाएगा क्या पढ़ना है और क्या छोड़ना है, ठीक है। कि आप बिहार एसआई का प्रिपरेशन कर रहे हैं, ना कि बीपीएससी ना कि यूपीएससी का। तो आप जस्ट एक कोई भी आ, मैं आज के टाइम बता रहा हूँ, देखिए सबसे बड़ा एक एग्जाम्पल मेरे पास है, मैं आपको बताता हूँ। देखिए अभी पटना हाई कोर्ट का एग्जाम हुआ, राइट, कुछ एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स है, ठीक है, जिन्होंने क्या किया कि जो है चैट जीपीटी, हमने बताया कि आजकल एआई का टाइम है, चैट जीपीटी से कॉपी पेस्ट करके उन्होंने क्या किया, ऐसे और बाकी जो है लेटर्स ये सारे चीज़ जो है उन्होंने प्रोवाइड करा दिए, ठीक। उन्होंने जो डाटा डाला था वो 2016 से पहले का है डाटा है, जो कैंडिडेट्स को मिले चैट जीपीटी में, चैट जीपीटी के द्वारा, ठीक है, और पैसे से दिया गया था सारा नोट्स। तो आप समझिए कि कैंडिडेट्स के साथ ये मतलब क्या हुआ था, कैंडिडेट्स के साथ धोखा ही हुआ ना। अगर वो एग्जाम को वही डाटा को रिप्रेजेंट करते हैं तो आप समझिए कि कितना गलत जो है नेगेटिव इम्पैक्ट जाता है। तो मैं वही चीज़ बोल रहा हूँ कि आप जो है सारे चीज़ कोच जो भी कोचिंग्स है उन पर डिपेंड ना होगे। सिलेबस, पीवाईक्यू पेपर्स ये आप खुद से एनालाइज कीजिए, क्योंकि ये एक अच्छा ऑफिसर बनने की क्वालिटी है। आप बनने जा रहे हैं एक ऑफिसर तो आपके अंदर जो क्वालिटीज़ होने चाहिए वो भी ऑफिसर्स के होने चाहिए।
ठीक है। इसीलिए आपने देखा होगा एसएसबी के एग्जाम करा जाता है पाँच दिनों तक और उसमें यही चेक किया जाता है कि आपके अंदर वो क्वालिटीज़ है या नहीं है। तो आपको सिलेबस पढ़ने की ज़रूरत है, क्या पढ़ना है क्या छोड़ना है, इससे आपको बिल्कुल आइडिया हो जाएगा, ठीक है। <coughs> आपको कोचिंग्स के जो कंटेंट है, कुछ भी कंटेंट को आप कंज्यूम मत कीजिए, वो चीज़ देखिए कि वो चीज़ है कि नहीं, रेलेवेंट है कि नहीं आपके एग्जाम्स के लिए, ठीक है। तब उसके बाद उस जो है उसके कंटेंट को आप क्या कीजिए, एक्सेप्ट कीजिए या कंज्यूम कीजिए या बाय कीजिए। मैं ये नहीं बोल रहा आप खरीदिए मत, अगर आप रेलेवेंट है तो बिल्कुल खरीदिए, है ना। दूसरी चीज़ पीवाईक्यू पेपर्स क्यों ज़रूरत है, आप जब फॉर्म फिलअप कर रहे हैं ना, उससे पहले जो फॉर्म फिलअप कर रहे हैं या फॉर्म फिलअप कर दिए तो सबसे पहला काम है आपको सिलेबस और जो प्रीवियस ईयर को पेपर्स को देखना है। प्रीवियस ईयर पेपर्स को अगर आप जब लगाएंगे तो इसको आपको बेसिक आइडिया नॉलेज हो जाएगा कि किस टाइप का जो है पैटर्न रह रहा है, किस टाइप का लेवल पूछा जा रहा है, है ना। दूसरी चीज़ आपको खुद आइडिया हो जाएगा कि आप कितने पानी में हैं, यानी आपको कितना नॉलेज अभी है और कितना जो है और एक्वायर करने की ज़रूरत है इस एग्ज़ाम के लिए, ताकि आप जो गिवन टाइम है, यानी दो या तीन महीना का ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम टाइम दिया जाता है, आपको पता है प्रीलिम्स में जो है दो महीना से ज़्यादा टाइम नहीं दिया जाता, दो या ढाई महीना, उतने अंदर के अंदर आप जो है सिलेबस को कंप्लीट कर पाएंगे या प्रीलिम्स जो है क्लियर कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स काफ़ी बेनिफिशियल है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, है ना, काफ़ी क्रूशियल है और इस एग्जाम को निकालने के लिए, मतलब इसको आपको बेसिक अंडरस्टैंडिंग डेवलप करने के लिए, ठीक है। तो मैंने बता दिया previous year question paper plus syllabus आपका सबसे पहला काम होगा, ठीक है। इन दोनों को क्या है देखना, ठीक है। उसके बाद आपको बढ़ना है आगे। पहले बिहार एसआई प्रीलिम्स की अगर सिलेबस की अगर बात करें, एक ब्रीफ इंटर सॉरी ओवरव्यू दे दे रहा हूँ, ठीक है, आपको ज़्यादा टाइम नहीं जाएगा। आपको पता होगा कि बिहार एसआई प्रीलिम्स के पेपर जो होता है टोटल अगर बात करें तो ऑब्जेक्टिव होता है, पहले तो ये बता दो ऑब्जेक्टिव होता है, पेपर का मीडियम दोनों होता है, बाइलिंगुअल होता है, हिंदी प्लस इंग्लिश दोनों होता है उसमें। टोटल क्वेश्चंस अगर अगर बात करें तो टोटल क्वेश्चंस आते हैं हंड्रेड, ठीक है, और एक क्वेश्चन कितना होता है, दो मार्क्स का होता है, राइट। टोटल टाइम है आपके पास कितना है, टू आवर्स होता है, यानी आपके पास काफ़ी ज़्यादा टाइम है, ठीक है। दो घंटे में आराम से सौ क्वेश्चन हो जाते हैं, आपके पास काफ़ी टाइम होता है। इसमें जो है आपको कुछ जो है पाँच से छः क्वेश्चन जो है मैथ्स और रीजनिंग को भी देखने को मिलते हैं, तो वो काफ़ी इजी क्वेश्चंस होते हैं, अर्थमेटिक्स होते हैं, एडवांस मैथ्स नहीं पूछा जाता इसमें। तो ये है आपको प्रीलिम्स, अगर आप प्रीलिम्स क्वालिफाई करते हैं तो बेस्ट ऑफ लक, और फिर मेंस पे बैठते हैं। और मेंस में क्या होता है कि फिर मेंस में सेम पैटर्न जो कि प्री में हुआ था, बस इसमें एक और पेपर ऐड होता है, वो है हिंदी का, जो कि क्वालिफाइंग होता है, जो कि सौ क्वेश्चन होता है, दो सौ मार्क्स, वही दो घंटे क्वालिफाइंग है आपको, इसमें भी कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं होगा। सेकंड है वही सेकंड पेपर मेंस का जीके वाला जो होता है, जीके जीके जीएस का सेम पैटर्न होता है, हिंदी और इंग्लिश में होता है, बाइलिंगुअल होता है, ऑब्जेक्टिव है, टोटल सौ क्वेश्चन होंगे, दो सौ आपका मार्क्स होगा और टोटल टाइम भी दो दो घंटा होगा, राइट। तो ये है आपको syllabus. अब अगर बात करें हम किसके बुक्स के बारे में, ठीक है, बुक्स से जाने से पहले हमारा देखना है क्या है सेकेंड, सेकेंड चीज़ क्या है कि मेक अ परफेक्ट Strategy, ठीक है, यानी आपको रणनीति, अगर आप रणभूमि में जा रहे हैं, अगर आप युद्ध करने जा रहे हैं तो आपके पास एक परफेक्ट Strategy होना चाहिए, तब जाके ही जो है और जो Strategy आप बना रहे हैं, यानी जो भी आप रणनीति को बना रहे हैं तो वो उसको फॉलो करना है आपको इस एग्ज़ाम के एंड तक। ऐसा नहीं कि हर दस दिन में आप जो है Strategy चेंज कर रहे हैं तो आपको भी पता है कि आप तो युद्ध जीतने से रहे, ठीक है। <coughs> तो इसलिए आपको Strategy बनाने की जरूरत है। अगर आपको हो सकता है कि आप टाइम ले लीजिए, टेक योर टाइम, ठीक है, यानी हो सकता है एक दिन ज़्यादा ले लीजिए, पूरा अच्छे से आप जो है रिसर्च कीजिए कि आप जो है कहाँ से कंटेंट उठाने वाले हैं, क्या-क्या बुक्स को फॉलो करने वाले हैं, राइट, कौन-कौन सा बुक्स या करंट अफेयर्स के लिए या यूट्यूब चैनल को फॉलो कर रहे हैं या बुक फॉलो कर रहे हैं, ठीक है। और लास्ट में है stick to your strategy till the last, यानी लास्ट तक आपको Strategy, यही Strategy पे टिके रहना है, चाहे वो ख़राब हो या अच्छा, आपने अगर बना दिया तो लास्ट तक आपको वही जाना है, बीच में आप चेंज मत कीजिए बार बार, ठीक है। तो इसलिए मैं बता रहा हूँ कि रणनीति जो है काफ़ी ज़रूरी हो जाती है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्टर है आपके एग्जाम के लिए, ठीक है। आपकी रणनीति अच्छी रही तो युद्ध भी आप ही जीतोगे, तो इसलिए टेक योर टाइम, ठीक है। और दूसरा चीज़ अगर बात करें इसमें कौन-कौन से बुक्स को फॉलो करने की ज़रूरत है, ठीक है, तो मैं आपको बुक्स को थोड़ा पहले दिखा दूं, ठीक है। ये है, ये है जो कि कॉमन बुक्स, ठीक है, और इससे ज़्यादा आपको बुक्स की ज़रूरत नहीं है अगर आप इस एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, ठीक है। लूसेंट के बारे में आप सबके, सबको पता होगा, ठीक है, इवन कोई भी ऐसा नहीं है जिसको लूसेंट के बारे में नहीं पता हो। और ये लूसेंट जो है ना, आपको बता दूं कि एनसीईआरटी आजकल सभी लोग बोलते हैं एनसीईआरटी एनसीईआरटी, लेकिन आप लूसेंट को देखोगे ना तो वो जिस्ट है, लूसेंट का ही मतलब एनसीईआरटी का ही जिस्ट है लूसेंट। दूसरी चीज़ अगर बात करें, इवन अभी सीएपीएफ जो है एससी असिस्टेंट कमांडर का एग्जाम हुआ, राइट, और उसमें भी जो क्वेश्चन आए थे साइंस के दो क्वेश्चन आप, दो तीन क्वेश्चन आप उठा के देख लो, ठीक है। और मैंने देखा था साइंस का क्वेश्चन मैंने चेक किया था, तो जो कि लूसेंट में ऑलरेडी दिए हुए हैं। मैं लूसेंट काफ़ी पह-, बहुत पहले स्टार्टिंग डेज में ही पढ़ लिया था लूसेंट, और इतनी बार पढ़ा था कि मुझे बिल्कुल याद है, और आज भी मुझे घर में मेरे, ठीक है, पड़ा हुआ अपडेटेड वर्जन भी मैंने रखा हुआ है इसका। तो आपके पास भी अपडेटेड वर्जन होना चाहिए लूसेंट का, और ऐसा पढ़ो ना कि एकदम एक एक चीज़ आपको दिमाग में बैठ जाए, ठीक है। रटना नहीं है, कॉन्सेप्ट समझिए। आप रटोगे ना तो फिर वही है, कन्फ्यूजन क्रिएट होगा आपका ऑप्शंस में। तो मेरा कहना यह है कि आप इसी को पढ़ो लेकिन कॉन्सेप्ट क्लियर करो। अब बताओ कॉन्सेप्ट कैसे क्लियर होगा? जब आप पढ़ रहे हो ना तो एक चीज़ के समझ में आना चाहिए कि ये क्या है। ये कोई वर्ड अगर नहीं समझ में आ रहा है, कोई टर्म नहीं समझ में आ रहा है, आप उसको समझ, उसको गूगल कीजिए, हर चीज़ तो अवेलेबल है आपके पास, उसको गूगल कीजिए, उसको समझिए। अब आपको समझ में आएगा, उसके बारे में थोड़ा और समझ पता चलेगा, ठीक है। और बाद में जब आप मॉक टेस्ट लगाएंगे ना तो वो चीज़ आपका बिल्कुल क्लियर हो जाएगा हंड्रेड परसेंट, राइट।
तो लूसेंट, क्योंकि देखिए आपके पास टाइम ज़्यादा नहीं है, दो महीना ढाई महीना मिलेगा, ठीक है, एक ही चीज़ आना है आपको बार बार। तो लूसेंट्स का ये जो बुक है हिंदी और इंग्लिश दोनों में है और आप इसको पढ़िए अच्छे से। दूसरा है ये वन लाइनर जो है हिंदी और इंग्लिश में भी आती है, मैंने इंग्लिश वाली ऐड की है और इसका दोनों पार्ट आता है, बट मेरे को ये वाली पार्ट काफ़ी अच्छी लगी जिसमें ज्योग्राफी और इन्वायरमेंट का जो पार्ट है खास करके, क्योंकि इसमें काफ़ी अच्छा एक अच्छी तरह मतलब पॉइंट को रखा गया है, मतलब एज ए स्टैटिक भी अगर आप जीके का भी जो पोर्शन है इसमें कवर हो जाता है। इन्वायरमेंट का काफ़ी अच्छा दिया है और आपने देखा होगा इन्वायरमेंट का मेरे को याद नहीं आ रहा है, शायद किस एग्ज़ाम में पूछा गया था, हाँ सॉरी सचिवालय वाले एग्ज़ाम में ही जो है बिहार एनवायरनमेंट का जो है क्वेश्चन जब मैं एनालाइज कर रहा था तो उसमें एनवायरनमेंट का क्वेश्चन इसी में जो एनवायरनमेंट एक्ट्स जो होते हैं उसके बारे में पूछा गया था, तो इसमें काफ़ी अच्छे से दिया गया है, तो ये सारा चीज़ जो है आपको कवर हो जाएगा। तो जीके का अगर बात करें तो जीके जीएस के लिए ये दो बुक भाई मोर देन इनफ है मोर इस एग्ज़ाम के लिए। आप अगर तैयारी कर रहे हो तो मैं बताऊंगा कि आप एनसीईआरटी के पीछे भागोगे। देखिए अगर आप सिर्फ इस एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो ये बुक इनफ है। अगर आप और बीपीएससी के साथ और इसके साथ बीपीएससी भी कर रहे हो तो भाई आपको एनसीईआरटी तो पढ़ने की ज़रूरत है, ठीक है। एनसीईआरटी तो बेस क्या है, आपके फाउंडेशन को स्ट्रॉन्ग करता है ना, तो वो बेस को आपका स्ट्रॉन्ग करता है एनसीईआरटी। अगर आप बीपीएससी के लिए भी हो तो आप एनसीईआरटी को पढ़ सकते हो, ठीक है। बट अभी टाइम कम है तो आपके लिए ये बुक जो है मोर देन इनफ है। करंट अफेयर्स के लिए मार्केट में ऑलरेडी बहुत सारी बुक्स हैं, इवन यूट्यूब चैनल पे आपको इतने सारे आजकल जो है कंटेंट मिल जाएंगे करंट अफेयर्स से रिलेटेड। तो आप जो कि बिहार में दो काफ़ी जो बुक्स चलती हैं उससे इसलिए मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया, एक तो स्पीडी है और एक एडुटेरिया है, राइट। और बाकी तो आपको पता है उत्कर्ष चैनल का जो करंट अफेयर्स काफ़ी पॉपुलर होगा, आपको भी पता होगा, है ना, उसको काफ़ी कैंडिडेट्स जो है फॉलो करते हैं। तो वहाँ पे भी अगर आप चाहते हो तो यूट्यूब पे वो एक उत्कर्ष क्लासेस के जो करंट अफेयर्स आती है, ठीक है। और बाकी अपने अकॉर्डिंग अगर आपका भी कोई फेवरेट हो तो आप उसको करंट अफेयर्स के लिए इतना है। उसके बाद कुछ बच जाता है मैथ्स और रीजनिंग, जो कि बेसिक आती है, अर्थमेटिक मैथ्स और रीजनिंग आता है प्री में, और मेंस में जो एडवांस आता है तो एडवांस का बेसिक आता है। अब अगर आप लास्ट ईयर का बी आर एस I का मेंस उठा के देख लो तो उसमें ट्रिग्नोमेट्री का क्या है, बेसिक जो है फॉर्मूला आया हुआ था, बताइए। तो आपको बेसिक नॉलेज होना चाहिए मैथ्स का। आप और बिहार से हो तो आपको मैथ्स तो भाई बिल्कुल स्ट्रांग होना चाहिए, मेरे को ऐसा लग रहा है, ठीक है। मेरा ओपिनियन ये है कि बिहार से हो तो मैथ्स तो भाई आपका ख़राब हो नहीं सकता, ठीक है, क्योंकि ये बिहार का सबको पता है कि बिहार के जो स्टूडेंट होते हैं उनका मैथ्स स्ट्रांग होता है और उनके उनके सामने तो बाकी के जो स्टेट्स होते हैं बाकी स्टेट के कैंडिडेट्स उतना टिकते भी नहीं है, ठीक है। तो बिहार से हो तो भाई प्राउड फील करो कि आपका मैथ्स स्ट्रांग होना चाहिए और इस एग्ज़ाम के लिए तो काफ़ी अच्छे होंगे आप लोग, ठीक है ना। तो ये हो गया आप लोग का सिलेबस यानी बुक्स हो गया, क्या क्या बुक्स को फॉलो करना चाहिए, तो इसके साथ हो गया, हमने ये देख लिया। उसके बाद बुक्स हो गया। देखिए ये सारे जो है आपको कहाँ कहाँ से क्वेश्चन जो आ रहा है, ठीक है। देखिए मैं एक चीज़ बता दूं, इसमें स्टैटिक्स के थोड़ा क्वेश्चन पूछते हैं, ठीक है। स्टैटिक्स एक्चुअली है क्या, ज्योग्राफी का सेम चीज़ इसमें स्टैटिक को डाल दिया जाता है, ठीक है। और पॉलिटी का भी मैंने देखा कि एक दो क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो मतलब काफ़ी, जैसे कि फर्स्ट टाइम कौन बना, ठीक है, उसके बाद इन इनमें से कौन से प्राइम मिनिस्टर जो है सीएम नहीं थे या सीएम जो है जाकर प्राइम मिनिस्टर बन रहे हैं ना, तो कौन से जो प्राइम मिनिस्टर जो राज्यसभा से हैं, तो ये सारे थोड़ा मोड़ा जो है आपको जो देखने की जरूरत है। और मैं बताया, ये जो बुक बताया वन लाइनर, इसमें दिया हुआ है, अच्छे से दिया हुआ है, पॉलिटी के लिए बता रहा हूँ, पॉलिटी में काफ़ी अच्छे से दिया गया ये चीज़ कि कौन कौन से प्राइम मिनिस्टर जो कि बाद में जाके सॉरी सीएम जो है प्राइम मिनिस्टर बन रहे हैं, तो इसमें दिया हुआ है, तो आप सब आपका ये कवर हो जाएगा, इसलिए मैं बता रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद अगर बात करें वही सेंसस, सेंसस से तो पक्का है आपको एक या दो क्वेश्चन हर बार मिलता है, ठीक है। और आ, बाकी सब अगर बात करें इकोनॉमिक्स, देखिए इकोनॉमिक्स है ना, इकोनॉमिक्स थोड़ा क्या है कि बाकी सब कैंडिडेट्स को ऐसा लगता है इकोनॉमिक्स को मतलब थोड़ा बोरिंग लगता है, तो उनको बता दो कि देखिए बजट, ठीक है, बजट और इकोनॉमिक सर्वे, ठीक है, इकोनॉमिक सर्वे जो है आप अच्छे से कर जाओ। अगर आप ये करके जाओगे ना, इस साल का बता रहा हूँ, तो उसमें ऑलरेडी इतने इंपॉर्टेंट टर्म्स रहते हैं, जो भी टर्म्स रहते हैं उसको आप थोड़ा समझ लो, है ना। जैसे कि एफडीआई क्या है ना, उसके बाद फॉरेन इन्वेस्टमेंट क्या हो गया, ठीक, कितना इंडिया का जो है एफडीआई आया है और किस कंट्री से आया है। ट्रेड जो है डेफिसिट क्या होता है आपको पता नहीं, ट्रेड मतलब क्या होता है, व्यापार, डेफिसिट मतलब घाटा, है ना, यानी आप जो बेच रहे हो और उसके बाद जो इंपोर्ट और एक्सपोर्ट में जो डिफरेंस होता है वही तो ट्रेड डेफिसिट हो रहा है ना। तो आपको ये सारे इंपॉर्टेंट जो है टर्म्स को आप समझ जाओगे ना तो हो गया आपको इकोनॉमिक्स यही है। और हो सकता है एक फाइव ईयर प्लान को पढ़ लेना, इससे ज़्यादा आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है अगर आपको लगता है कि बोरिंग है इकोनॉमिक्स, ठीक है। तो ये हो गया आपको पॉइंट टू हमने बता दिया। सबसे पहला था कि आपको जो है प्रीवियस क्वेश्चन प्लस सिलेबस करने की जरूरत है। दूसरा है आपको मेक अ परफेक्ट स्ट्रेटेजी, आपको अच्छा रणनीति बनाने की जरूरत है, ठीक है। थर्ड है अगर बात करें, देखिए ये सारे मैं अगर बता रहा हूँ, ठीक है, मैं आपको जल्दी एक वीडियो लाने वाला हूँ कि बिहार दरोगा के जो क्वेश्चन है वो कहाँ से निकाले जाते हैं, है ना, कहाँ कहाँ से क्वेश्चन जो है पूछे जा रहे हैं आपको। सो आपको एनसीईआरटी पढ़ने की जरूरत है या नहीं है। देखिए ये सारे क्वेश्चन जो देख रहे हैं ना आप ये, तो इसमें से कुछ क्वेश्चन जो है बिहार दरोगा के हैं, ठीक है, और कुछ क्वेश्चन जो है ऐसे जो बिहार सी सॉरी सी ए पी एफ का है, जो कि ऑलरेडी वो लूसेंट से बुक्स, लूसेंट के बुक से आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। तो मैं आपको जल्दी जो है पूरा हंड्रेड क्वेश्चन को आपको जो है इस एज अ प्रूफ जो है इसमें दिखाऊंगा कि जो है कितने क्वेश्चन जो है आपको लूसेंट से आ रहा है, ठीक है, और कितने एनसीईआरटी से आ रहा है। तो इससे आपको एक आइडिया हो जाएगा कि आपको कौन सा बुक जो है फॉलो करने की जरूरत है, किस पे बुक पे ज़्यादा डिपेंड होने की जरूरत है, राइट।
सो आपको ये हो गया, ठीक है। अभी आप कंपटीशन की अगर बात करते देखिए लास्ट टाइम जो है जो मेंस का कट ऑफ गया था 149.4 यानी 74.7 परसेंट सेवन है परसेंट है जनरल के लिए, ठीक है। यानी आप समझ सकते हो कंपटीशन जो है ना इसमें, इस बार की अगर बात करें, इस बार और कंपटीशन हाई होगी, हो सकता है 78, अगर इस टाइप का सेम पेपर पैटर्न रहा तो 78 के राउंड भी जो है कट ऑफ जाने को मतलब जा सकता है, क्योंकि देखिए कंपटीशन काफ़ी है, हाई हो गया है। और इवन जो है गर्ल्स की अगर बात करें, गर्ल्स में आप कंपटीशन के देख ले कि जो बिहार अभी एसआई का जो एग्ज़ाम हुआ मेंस का, ठीक है, यानी 3 सितंबर को, उसमें जो गर्ल्स का गर्ल्स का जो मैसेज आया ना, मेरे, मेरे पास जो भी आ, उनका मार्क्स है, उनका स्कोर आप देखिए 90 से अबव बहुत सारे गर्ल्स का है, 90 से अबव है, 91, 94, 92, EBS category, EBC category, EWS, OBC, sorry general category, तो इतने सारे कैंडिडेट्स जो गर्ल्स हैं जो कि 90 से अबव है। आप समझ सकते हो कि जो ये एक काफ़ी जो लड़कों के साथ अब जो है नेक टू नेक कंपटीशन चल रहा है अभी, ठीक है। तो ऐसा मत समझिएगा कि जो गर्ल्स अगर प्रिपरेशन कर रही हैं तो उनको लग रहा हो कि गर्ल्स जो फीमेल है उनकी जो कट ऑफ काफ़ी लो जाती है प्री की अगर बात करें तो उनको ऐसा सोचने की ज़रूरत नहीं है कि इस बार भी कट ऑफ जो है लो जाएगी, क्योंकि ऑलरेडी दो बार वैकेंसीज हो चुकी हैं और उस टाइम से जो है प्रिपरेशन जो कंपटीशन है एसआई को लेकर काफ़ी हाई हो गया है ना। तो जो भी कैंडिडेट्स हैं, फीमेल कैंडिडेट्स हैं जो कि इसकी बिहार एसआई की प्रिपरेशन कर रही हैं, ठीक है, उनको बता दो कि आपको थोड़ा और एक्स्ट्रा जो है एफर्ट लगाने की ज़रूरत है, यानी जो नहीं लगा रही है या जो सोच रही है कि वो इजीली क्लियर कर जाएंगी, थोड़ा एफर्ट्स लगाने की ज़रूरत है। ऐसा कुछ है नहीं कि कुछ आ, जो कि इसे अचीव नहीं किया जा सकता, ठीक है। तो ये है कट ऑफ, इससे आपको एक आइडिया हो गया। थर्ड चीज़ है सेट अ गोल। अब देखिए <coughs> आपने स्ट्रेटेजी बना दी, ठीक है, आपने बता बना लिया कि क्या क्या चीज़ आपको फॉलो करना है। अब यहाँ पे रखना है कि टारगेट के 90 डेज़, अगर जो है 3 महीने का गैप है आपको प्री और इसके अंदर, ठीक है, यानी नोटिफिकेशन और प्री के अंदर जो है 90 डेज़ का गैप है, तो आपको जो है ऐसा जो है सिलेबस जो है मतलब गोल सेट करना है कि 90 डेज़ के अंदर जो है आपको सिलेबस को किसी तरह, ठीक है, आपको ख़त्म करना है। यानी आपने जो स्ट्रेटेजी बनाई वो 90 डेज़ के विद इन 90 डेज़ आपको वो है ख़त्म करने की ज़रूरत है, ताकि दूसरा चीज़, ताकि उसमें जो है आप मॉक टेस्ट का भी यूज़ करो, मॉक टेस्ट भी लगा लो, ठीक है, मॉक टेस्ट का भी लगा लो, और एकदम ऐसा बिल्कुल आपके अंदर जो है कॉन्फिडेंस आना चाहिए ना कि इस एग्ज़ाम को मैं फोड़ दूंगा, है ना। तो आपके अंदर वो कॉन्फिडेंस आना चाहिए इस एग्ज़ाम को अगर आप क्लियर कर सकते हैं। सो आपको गोल सेट करने की ज़रूरत है, गोल सेट कीजिए। उसके बाद जो उसके बाद आपको नेक्स्ट स्टेप पे जाने की ज़रूरत है, ठीक है। ये हो गया आपका तीसरा। और फोर्थ स्टेप की अगर बात करें टाइम टू एसेलरेट, अब आपको जो है गाड़ी भगाने की ज़रूरत है, ठीक है। अब जो है आपको छलांग लगाने की ज़रूरत है। आपने सिलेबस कंप्लीट करा, ठीक है। अब देखिए जैसी जो एग्जाम बनता है पंद्रह से दस से पंद्रह दिन, पंद्रह से बीस दिन, सॉरी पंद्रह से बीस दिन, अब उसमें आप कीजिए मॉक टेस्ट, जितना मॉक टेस्ट लगाइए और रिवीजन, इससे ज़्यादा नहीं, ठीक है। दूसरा चीज़, आपने जो भी कंटेंट को यूज़ किया है उसी को बार बार रिवाइज कीजिए, इससे एक्स्ट्रा ऐड मत कीजिए उसके साथ, ठीक है। तीन चार बुक लेकर एक्स्ट्रा जीके का तीन चार बुक लेकर ही मत बैठ जाइए, ठीक है। आप एक ही बुक को, एक ही जो है रिसोर्स को बार बार रिवाइज कीजिए। मॉक टेस्ट लगा रहे हैं, अगर आपने मॉक टेस्ट लगा रहा है तो उस मॉक टेस्ट के जो भी आपके जो क्वेश्चन रॉन्ग हो रहा है उसको नोट डाउन कीजिए, है ना, नोट डाउन कीजिए और उसको बार बार रिवाइज कीजिए। लास्ट टाइम में उसको रिवाइज कीजिए। स्टैटिक जीके का जो भी ईयर्स हो गए है ना, इंपॉर्टेंट नेम्स हो गए, डिस्कवरीज हो गए, ये सारे चीज़ को एक नोट्स बना के रखिए और लास्ट टाइम में रिवाइज कीजिए। और आप खुद देखिएगा कि आपका जो स्कोर है ना, आपका ऑलरेडी जो स्कोर है उसमें बूस्टअप में देखने को मिलेगा। यानी जब फर्स्ट डे आप स्टार्ट किए थे, जब फर्स्ट डे आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर आप जब लगाए थे उस टाइम का स्कोर, ठीक है, और अब जो लगा रहे हैं मॉक टेस्ट उस टाइम का आप जो स्कोर मैच करके देखिए, आपको देखने को मिलेगा कि काफ़ी ज़्यादा जो है आपके जो स्कोर में काफ़ी बूस्ट बूस्टअप हुआ है और काफ़ी ज़्यादा कॉन्फिडेंस भी आपको मिलेगा कि अब आपको लगेगा कि हाँ अब आप इस प्लेटफॉर्म पे आ चुके हैं कि आप जो है इस एग्ज़ाम को क्लियर कर सकते हैं, ठीक है। और एटलीस्ट प्रीलिम्स जो आप क्लियर कर सकते हैं, फिर आपको टाइम मिलेगा मेंस के लिए, उसके बाद आप बाकी जो है एनर्जी को उसमें मेंस में लगाइए, ठीक है। तो आपके पास इतना सारा टाइम है, पूरा अच्छे से इस एग्ज़ाम को प्रिपरेशन कीजिए, ठीक है। और जो भी मैंने बताया, ठीक है, चार पॉइंट हो गया। और सबसे लास्ट इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ है कि बी ऑप्टिमिस्टिक, आपको जो है पॉजिटिव रहने की ज़रूरत है। आप इस एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो हर जो है इस देखिए कोई भी कैंडिडेट से अगर आप जो है तैयारी कर रहे हैं कोई भी एग्ज़ाम की, ठीक है, तो आपको बीच बीच में ऐसा टाइम आता है जिसमें आपको जो है जो कॉन्फिडेंस जो है नीचे जाने लगता है ना, एनर्जी क्या होता है लो होने लगता है। और उसका कारण क्या है, उसका कारण होता है कि आसपास के चीज़ जो अगर आप नेगेटिव चीज़ को कंज्यूम करते हैं, नेगेटिव चीज़ या नेगेटिव जो है सराउंडिंग्स में रहते हैं, ठीक है, तो आपको जो है उनके बातों को सुनने की ज़रूरत नहीं है। आप पॉजिटिव रहिए, आप बस इतना समझिए कि आपको आपके जो पेरेंट्स का जो ड्रीम है, आपके उनके सपने को पूरा करने की ज़रूरत है। बिहार ऐसा ही एक्चुअली आपका आपका और आपका ये मतलब ड्रीम नहीं है, ये आपके पेरेंट्स का ड्रीम है, ठीक है। और आपका पेरेंट्स का ड्रीम को आपको पूरा करना है, ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ठीक है। तो आपकी, आप अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को अच्छे से निभाइए ताकि आपके पेरेंट्स जो है खुश रहे। और यही जो है हर स्टूडेंट, हर पर्सन का जो है ऑब्जेक्टिव होता है अपने पेरेंट्स को खुश रखना, ठीक है। तो आप जो है बी पॉजिटिव और हमेशा जो है थोड़ा हेल्दी भी रहिए, ठीक है। मतलब आ, आ, ऐसा नहीं कि दस बारह घंटे पढ़ रहे हैं और आप बिल्कुल एकदम डिप्रेशन में चले जाइए। आप आराम से रिलैक्स रहिए, ऐसा भी कोई टफ एग्जाम नहीं है कि आप इस एग्ज़ाम को निकाल नहीं सकते, एकदम चिल रहिए, ठीक है ना। मस्त आराम से छः घंटा पढ़िए, आठ घंटा, उसके बाद जो भी है जिम करना चाहते हैं या आपका कोई हॉबी है जो कि मतलब क्रिकेट हो गया, जो भी अगर गेम्स अगर स्पोर्ट्स है अगर आप खेलते हैं तो उस <coughs> उसमें भी आप जो है टाइम दीजिए, एक घंटा आधा घंटा, जिससे आपका जो माइंड है ना वो रिलैक्स रहे, एकदम स्ट्रेस फ्री रहे, है ना। ये रील्स देखना और ये जो यूट्यूब या सोशल मीडिया पे जो टाइम आप स्पेंड करते हैं, ये सारा जो है आप इसको जो है बंद कर दीजिए, ठीक है। अभी तीन महीने के लिए बिल्कुल एकदम अपने आप को क्या है, आपका आपका जो है ऑब्जेक्टिव होना चाहिए, आपका गोल होना चाहिए कि किसी तरह जो है कंसंट्रेशन कहाँ लगाइए, अपने पढ़ाई पे लगाइए, है ना। आपका काम है सिर्फ पढ़ाई करना और बाकी का जो है इससे अच्छा अगर आप कंटेंट है, जो भी कंटेंट है मैं आपको अवेलेबल कराऊंगा, ठीक है। जितने भी एग्जाम ओरिएंटेड कंटेंट है मैं आपको अवेलेबल कराऊंगा, जो भी गाइडेंस की जरूरत है मैं आपको दूंगा, मॉक टेस्ट है फ्री मॉक टेस्ट मैं आपको अवेलेबल कराऊंगा और फ्री पीडीएफ जो स्टैटिक जी के खास करके तो सारे चीज़ मैं आपको अवेलेबल कराऊंगा। तो आपको सिर्फ पढ़ाई करना है, ठीक है। आपको क्या करना है, पढ़ाई करना है, आपको फोकस कीजिए पढ़ाई पे, ठीक है। और ये टाइम जो है ना बिल्कुल आप इसको यूटिलाइज़ कीजिए, डिजिटल एजुकेशन का जो है ना बिल्कुल यूटिलाइज़ कीजिए, टाइम है एआई का, इसका यूटिलाइज़ कीजिए, है ना। तो सारी चीज़ जो है आज के टाइम जो आपको मिल रहा है ना फ्री ऑफ कॉस्ट, वो उस चीज़ को यूटिलाइज़ कीजिए ताकि आपको फ्यूचर में, ठीक है, ज़रूरी नहीं है कि गवर्नमेंट एग्जाम से ही रिलेटेड, फ्यूचर में कोई भी काम हो, कोई भी आपको फ्यूचर में अगर आप प्रोग्रेस करना चाहते हैं तो उसमें ये सारे चीज़ जो है काफ़ी हेल्पफुल होने वाले हैं, बेनिफिशियल होने वाले हैं। इसीलिए positive mind, good vibes, great life, ठीक है। तो अच्छा अच्छा सोचें, ठीक है, और अच्छी लाइफ जो है आप इंजॉय कीजिए। सो आई होप कि जितने भी कैंडिडेट्स हैं उनको लेक्चर पसंद आया होगा, ठीक है। फिर भी कोई चीज़ अगर छूट रही हो तो आप कमेंट सेक्शन में आप मुझे डाउट जो भी है आपके डाउट जो है वहाँ पे आप कमेंट कीजिए, ठीक है, पोस्ट कीजिए। और जो भी नए हैं अगर आप चाहते हो, ठीक है, हम जल्दी स्टार्ट करने वाले हैं ये बैच जो है, यानी ये सारी चीज़ जो आपको मैं फ्री ऑफ कॉस्ट जो है अवेलेबल कराने वाला हूँ, जो भी एक्सपीरियंस है मेरा आपको शेयर करने वाला हूँ, ताकि आप भी जो है आप अपने जो भी गोल है वहाँ तक पहुँच पाओ और अपने पेरेंट्स को जो है प्राउड फील कराओ, ठीक है। तो please like subscribe this channel और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हैं तो शेयर कर दीजिए, ठीक है, ताकि आपको फर्दर नोटिफिकेशन जो है मिलती रहे। Thank you for watching. जय हिंद।